Dream of being a princess is quite outdated, so let's be a queen. इसके लिए सबसे पहले तो आपको अपना एक एम्पायर तामीर करना पड़ेगा। बहुत बड़ा ना सही, चाहे छोटा ही हो। तो मेरा मतलब यहाँ पे एक छोटे से बिज़नेस से है कि कुछ भी हो, आपका अपना कुछ ज़रूर होना चाहिए कि जिसको आप टाइम दो और वक्त के साथ वो ग्रो कर जाए। तो मैं आपके साथ कुछ ऐसे business Ideas शेयर करने वाली हूँ जो कि आपको Financially Independent होने में मदद देंगे। So without any further delay let's get started. The first idea is a baking business. इसके लिए सबसे पहले आपने ये जानना है कि आपका इंटरेस्ट किस चीज़ में है। फॉर एग्जांपल, अगर आप क्रीम को हैंडल कर सकते हैं या फॉन्डेंट हैंडल कर सकते हैं तो फिर आप उस तरह के इवेंट बेस्ड केक बना के भी सेल कर सकते हैं, या फिर अगर आप पिज़्ज़ा अच्छा बना सकती हैं तो ये भी आप अपने मेन्यू में ऐड कर सकती हैं। इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा investment की ज़रूरत नहीं है, बल्कि आप इसको कम investment के साथ भी शुरू कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल, आप बनाना ब्रेड से स्टार्ट करें और आप इसको कस्टमाइज़ करना शुरू कर दें। बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो कि ग्लूटेन एलर्जिक होते हैं, तो आप उनको आलमंड फ्लावर के साथ बनाना ब्रेड जो है वो कस्टमाइज़ करके देना शुरू कर दें। बहुत से लोग ऑलिव ऑयल पसंद करते हैं, तो आप ऑलिव ऑयल में बना के दे सकती हैं। उसके अलावा नट्स और मुख्तलिफ़ तरह के सीड्स वगैरह ऐड करके तो आप वो भी उनको जो है वो कस्टमाइज़ करके दे सकती हैं। आपको बहुत ज़्यादा किसी भी तरह के यूटेंसिल में इन्वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, जो घर पे आप वहाँ से शुरू कर दो तो आहिस्ता आहिस्ता आपको ख़ुद अंदाज़ा होगा कि आपको इसमें किस तरह से अमेंडमेंट करनी है। विद कांस्टेंट लर्निंग आपका बिज़नेस वक्त के साथ साथ ग्रो करता जाएगा। The second business idea is related to abayas. Clothing brands तो हमें बहुत ज़्यादा मिल जाते हैं, लेकिन जब बात अबाया की होती है तो हमें काफ़ी ज़्यादा रिसर्च करनी पड़ती है और फिर जाके हमें एक अच्छा अबाया मिलता है। तो आप इसको अपनी कम investment के साथ शुरू कर सकती हैं। इसके लिए सिर्फ आपकी डिज़ाइनिंग और कपड़े की क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए। फिर बाकी कलर वैरायटीज़, इसको भी आप कस्टमाइज़ कर सकती हैं और मुख्तलिफ़ तरह की जो डिज़ाइनिंग और इन्हांसमेंट होती है वो भी आप कस्टमर की डिमांड के मुताबिक दे सकती हैं। जैसे कि अगर हम लोग उम्रा पे जाएं तो बहुत ज़्यादा लोगों की ये डिमांड होती है कि इस तरह के बंद स्लीव जो हैं वो प्रेफर करते हैं ताकि खाना काबा को टच करते वक्त उनकी जो स्लीव्स हैं वो नज़र ना आए। और इसी तरह से आप दो कलर के अंदर भी अबायास कस्टमाइज़ कर सकती हैं, तो ये भी एक बहुत Profitable business है। The third business idea is related to the previous one that are hijabs और स्कार्फ्स। तो इसके लिए आपने कपड़े की क्वालिटी के साथ साथ प्रिंट्स और उनके जो कलर्स हैं उन पे भी आपने काम करना है कि आपके कलर्स और प्रिंट्स वाइब्रेंट होने चाहिए ताकि हर कोई अपनी पसंद के अकॉर्डिंगली आपको ऑर्डर दे सके। And if you are a beginner तो आपको स्टार्ट करना चाहिए हिजाब कैप्स के साथ, और इस तरह की जो हिजाब एसेसरीज़ हैं यानी कि रिबन्स वगैरह, ये भी आजकल काफ़ी ट्रेंड्स में है, तो आप इसके साथ शुरू कर सकते हैं ताकि आपको थोड़ा सा एक्सपीरियंस हो जाए।
The next business idea is a low investment business idea. तो इसमें मैं आपको रेकमेंड करूँगी कि आप स्क्रब्स का बिज़नेस शुरू कर सकते हैं या फिर होममेड उपटन्स या फिर ऑर्गेनिक फेस वॉशेस वगैरह का बिज़नेस शुरू कर सकते हैं। इन दोनों की रेसिपीज़ मेरे चैनल पे मौजूद हैं, तो आप विज़िट करके तो आप उसे देख के आइडिया ले सकते हैं। अब इसके लिए आपने क्या करना है कि आपने पैकेजिंग पे बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं करना। आपने पैकेजिंग शुरू में कम रखनी है ताकि आपका प्रॉफिट मार्जिन अच्छा हो और आप उस प्रॉफिट को दोबारा से इन्वेस्ट करके तो इसे फिर आगे बढ़ा सको। The next business idea is beading. तो इसके लिए आपको कुछ टेक्निक्स वगैरह सीख लेनी चाहिए जिसके बहुत से ट्यूटोरियल्स आपको यूट्यूब पे मिल जाएंगे। तो इससे आप अपना बिज़नेस शुरू कर सकते हैं। तो बहुत ज़्यादा अच्छी और बहुत ज़्यादा जिसे कहते हैं ना कस्टमाइज़ ज्वेलरी, वो आप इससे मेड करके तो आप कस्टमर्स को प्रोवाइड कर सकते हैं। आप इसके अलावा इस तरह के बैग्स वगैरह बना सकते हैं और उसके अलावा आप मुख्तलिफ़ तरह के जो कलर्स हैं उसमें भी आप इसे कस्टमाइज़ करके दे सकते हैं। मुख्तलिफ़ तरह के पैटर्न्स आप यूट्यूब से आसानी के साथ सीख सकते हैं और आप इससे अर्न कर सकते हैं। The next business idea is related to silk bangles. कुछ भी हो जाए, हमारे जो एथनिक वेयर्स हैं उनके साथ सिल्क बैंगल्स बहुत ही अच्छी लगती हैं, तो इसे भी आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं। और उसके अलावा सिल्क स्क्रंचीज़ वगैरह और जो इस तरह के सिल्क रिबन्स हैं वो भी आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है और इनमें investment भी कम है। And last but not the least is the idea of earning money by cloud kitchen. तो इसमें आप ब्रेकफास्ट या लंच वगैरह प्रोवाइड कर सकते हैं according to customer needs. For example, बहुत से लोग डाइटिंग पे होते हैं तो आप उन्हें डाइट फूड बना के दे सकती हैं और अच्छा खासा प्रॉफिट अर्न कर सकती हैं। तो I hope कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो please subscribe, like and stay blessed.